जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की
जय जय जय।
परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की
जय जय जय। परम परम पूज्य प्रमाणिक संत महामना मुनिराज प्रमाण सागर जी महाराज की।
जीवन का उत्कर्ष साधना में है और साधना कोई क्रिया नहीं, एक अभ्यास है। ऐसा अभ्यास जो हमारे चित्त और चेतना को संतुलित करे, रूपांतरित करे। हम देखते हैं कुम्हार मिट्टी से मंगल कलश बनाता है, मिट्टी को एक लौंधे का रूप देता है, लौंधे को चाक पर रखता है और उसे हाथों के माध्यम से आकार देना शुरू करता है। धीरे धीरे वो मिट्टी आकार पाती है, उससे घट निर्मित होता है, कलश बनता है। उसके बाद उसे अवे की आंच में तपना पड़ता है। वो माटी तपती है, तब कहीं जाकर घट या कलश का रूप धर पाती है। बस इसी का नाम है साधना। मिट्टी को मंगल कलश का रूप प्रदान करना ही साधना है और उसका परिणाम कल तक जो पानी उस मिट्टी को गला करके बहा ले जाता था, जो पानी उस मिट्टी को बहा देता था, गला देता था, साधना से संपन्न हो जाने के बाद वह मिट्टी उस पानी को अपने में समाने की सामर्थ्य विकसित कर लेती है।
पानी मिट्टी को बहा कर ले जाता है तो घड़ा पानी को अपने में समा लेता है। जिस, जिसे पानी बहा रहा है वह भी मिट्टी है, और जिसमें पानी समा रहा है वह भी मिट्टी है। जिसे पानी बहा रहा है वह भी मिट्टी है, जिसमें पानी समा रहा है वह भी मिट्टी है। बस यह अंतर है तो साधना और साधना के अभाव का। मनुष्य जितना अधिक साधना संपन्न होता है उसका जीवन उतना अधिक समर्थ होता है। साधना से हमारे जीवन का गुणात्मक विकास होता है। साधना से हमारी आत्मा की पात्रता उद्घाटित होती है और साधना से ही सिद्धि की उपलब्धि होती है। धर्म के संबंध में मैं आप सबसे केवल इतना कहूँगा, धर्म कोई क्रिया नहीं, एक साधना है। धर्म को क्रिया के रूप में अपनाने वाले लोगों की तो बहुलता है, लेकिन धर्म को एक साधना के रूप में अंगीकार करने वाले लोग विरल होते हैं। हम धर्म को साधना के रूप में अंगीकार करें, वो साधना जो हमें अपने अंदर से परिवर्तित कर दे, हमें भीतर से रूपांतरित कर दे, तो साधना के लिए क्या करना होगा? अपने आप को तपाना होगा, अपने आप को खपाना होगा, अपने आप को गलाना होगा। मिट्टी से घड़ा बनता है कब? कोई भी मिट्टी को घड़ा का रूप दे दो, नहीं। उस मिट्टी को पहले भिगोया जाता है, गलाया जाता है। और जब कुम्हार मिट्टी को गलाता है, पांवों से रौंदता भी है, तब वो भीतर से भींगती है, फूलती है, उसमें लौंधे का रूप बनता है। और फिर कुम्हार चाक पर घुमाता है, चक्कर खाता है, लेकिन फिर भी समर्पित रहती है। और फिर कलश का रूप पूरी प्रक्रिया तक पहुंचने में उसे कई प्रकार के प्रहारों को झेलना पड़ता है और अंत में अग्नि परीक्षा देनी होती है। अवे के आंच में पकना पड़ता है, तपना पड़ता है, तब कहीं मिट्टी Mangal कलश का रूप धर पाती है। ऐसे ही जीवन विकास के क्रम में जो पूरी तरह से अपने आप को अर्पित करते हुए साधना के मार्ग को अंगीकार करता है और जीवन में जो कुछ भी घटित होते जाए उसे सहज रूप से स्वीकार करता है, सच्चे अर्थों में उसके ही जीवन का उद्धार होता है। अभी प्रसंग मुनि धर्म का चल रहा है। मुनि मुद्रा साधना की मुद्रा है, अपनी चेतना को पूरी तरह परिष्कृत करने का आधार है और सारा जीवन प्रखरता और प्रताप के साथ जीने का मार्ग है। जीवन सबको मिला है, जीवन सभी जीते हैं, लेकिन एक साधारण प्राणी के जीवन में और एक संत के जीवन में, संतों में भी मुनि के जीवन में एक बुनियादी फर्क होता है। आप लोग जीवन जीते हैं और मुनिजन जीवन का रस निचोड़ते हैं, रस लेते हैं। जीवन जीना अलग बात और जीवन का रस पाना अलग बात है। जीवन जिए, रस पाए, रस निचोड़ करके उसका आनंद ले, वो हम कैसे करें? जीवन का रस अपने अंदर कैसे आए? आज हम मुनि लोग हैं, हम हर पल अपने जीवन के प्रति जागरूक रहते हैं और जीवन का आनंद लेते हैं। आप लोग पता नहीं किसे एंजॉय मानते हैं और उस एंजॉयमेंट के लिए न जाने कितने प्रकार के साधनों का आलंबन लेते हैं, पर मुझे पता है थोड़ी देर पहले एंजॉय है और उसके बाद स्ट्रेस, यही चलता है ना। इधर एंजॉय इधर स्ट्रेस, सब जॉय खत्म हो जाता है, पता ही नहीं लगता अभी जॉय के बाद हाय कब हो जाए। इधर जॉय इधर हाय, इसका कोई पता नहीं। लेकिन मैं अपनी बात कह सकता हूँ, मैं अपने जीवन के एक एक पल का एंजॉय करता हूँ, एक एक क्षण का एंजॉय करता हूँ, हर पल अपनी मस्ती में जीता हूँ। और संत है ही वही जो हर पल अपने मस्ती का आनंद ले। कैसे? आप भी कर सकते हैं। और बहुतेरे लोग मेरे संपर्क में ऐसे भी हैं जो अपने जीवन को बहुत मस्ती से जीते हैं। जीने का अपना अपना नज़रिया है, उस नज़रिए के अनुसार जो जैसा जीवन जीता उसका सारा जीवन वैसा हो जाता है। हमें चाहिए कि हम जीवन के मूल को पहचाने, जीवन के मर्म को पहचाने और जीवन की मस्ती का रस ले सकें। मुनि राजों को ये स्थान क्यों मिला?
आपने कभी सोचा? आप लोग मुनि जनों को पूजते हो, पूजते हो कि नहीं पूजते हो? पूजते हो। क्यों पूजते हो? क्यों पूछते हो? उत्तर चाहिए। हाँ, गुण कौन से गुण आ गए? कोई टपक के आ गए? ये कह रहे हैं गुण है, ये कह रहे हैं मार्गदर्शक है, हाँ आत्मोन्मुखी है, ये सब कारण आप बता रहे हैं। और भी कुछ बताएँगे? हाँ, क्या क्या बोल रहे हैं? पंच परमेष्ठी में आते तो हमने बता दिया इसलिए बता रहे हो आप। पंच परमेष्ठी में क्यों एक मुनि को तुमने परम पद में स्थित क्यों किया? उन्हें परमेष्ठी के रूप में क्यों माना? उन्हें क्यों पूज रहे हो? पूछ तो रहे हो, उत्तर चाहिए, सही उत्तर चाहिए। बोलिए। हाँ हाँ, हर पल की साधना रहती है। बहुत कुछ निकट गए, क्योंकि मुनि का नाम है साधु, और साधु कौन है? जो साधना करे सो साधु। हम में साधना है, हम साधक हैं, इसलिए आप हम सबकी वंदना करते हो, हम सबकी पूजा करते हो। साधु की पूजा उसके रूप के कारण नहीं, उसके कुल के कारण नहीं, उसके शरीर के कारण नहीं, उसके अंदर की साधना के कारण होती है। एक साधारण जन और एक संत संत साधु जन में यही अंतर है। साधारण जन अपना जीवन यापन करते हैं और साधक जन अपने जीवन में साधना करते हैं। तुम जीवन का निर्वाह करते हो, हम जीवन का निर्माण करते हैं। अंतर यही है। निर्वाह को निर्माण की दिशा में बदला जा सकता है। कब? जब साधना से जुड़ जाओ तब। मैंने पहला वाक्य कहा था, साधना एक अभ्यास है। आप भी साधक बन सकते हो, आप भी साधक बन सकते हो। साधु बनोगे तब बनोगे, लेकिन अभी भी एक गृहस्थ अवस्था में भी साधक बन सकते हो। आज मैं बात कर रहा हूँ साधु जीवन की साधना के रहस्य को खोलते हुए, आप सबके जीवन में साधना कैसे आए। आचार्य कुंदकुंद कहते हैं, जे बावीस परीश सहंति सत्ती सये ही संजुत्ता, ते होंति बंदनिया सुरासुर मानुषे लोए।
जो शक्ति से ही सैकड़ों शक्तियों से संयुक्ता लग, लग करके, सैकड़ों शक्ति लगाकर, यानी पूरी ताकत लगाकर, पूरी क्षमता के साथ 22 परिसहों को सहते हैं, वे ही सुर असुर और नरलोक में वंदनीय साधु होते हैं। बात एक पंक्ति में पूरी हो गई, पर इसके अर्थ को आत्मसात करने में पूरा जीवन भी कम पड़ सकता है। जो 22 परिसहों को शक्ति से ही संयुक्ता सहंती, पूरी शक्ति और सामर्थ्य के साथ सहते हैं, वे वंदनीय होते हैं। तो आज बात कर रहा हूं साधना की। साधना का पहला रूप सहना। क्या करना? सहना। सहो, जितना सहोगे उतना समर्थ बनोगे। आप मुनि जनों की चरणों में आते हैं, आपको दिखता है मुनि महाराज क्या सहते हैं? हाँ? सहते दिखते हैं? हाँ? कई बार आप लोग बोलते कितना कष्ट सहते हैं। एक बार की बात, मैं बहुत सर्दी थी, बिहार कर रहा था और बिल्कुल घना कोहरा, कई दिनों से धूप निकली नहीं, उत्तर प्रदेश की बात है, और कड़कड़ाती ठंड, टेम्परेचर दिन का छः और उसमें बिहार हुआ। छः टेम्परेचर में बिहार अपने स्थान पे पहुँचे और जिस स्थान पे पहुँचे वहाँ कोई कक्ष नहीं, दालान में रहना, कक्ष ही नहीं था। हुआ ये था कि जहाँ उन लोगों ने स्थान निर्धारित किया था वहाँ एक गधा मर गया था, चरिया होनी थी, अटेंडम मालूम पड़ा। अब उस समय उस स्थान को बदला, उससे चार किलोमीटर और आगे एक दूसरा स्थान मिला। स्थान के नाम पर एक स्कूल था, स्कूल क्या था, दलान था, वहाँ रुके। अब ठीक है भैया, जो है सो है, स्वीकार करो। हम बैठे थे, सर्दी कड़ाके की थी, कुछ लोग आपस में बात कर रहे थे। देखे तो महाराज बेचारे को कितना सहन करना पड़ा। क्या बोल रहे हो? बेचारे महाराज को कितना सहन करना पड़ा। मैंने ये शब्द सुना, हमने कहा भाई साहब थोड़ी सी कृपा कर दो, थोड़ी सी कृपा कर दो, हमें बेचारा कहने की चूक मत करो। चारा तो हमारे पास था, पर हमने उसे स्वीकार नहीं किया। अगर मैं चाहूं तो आप मेरे लिए सौ साधन उपस्थित कर सकते हैं। बेचारा वो नहीं जिसके पास कोई साधन नहीं, बेचारा वो नहीं जिसके पास कोई साधन नहीं, बेचारा तो वो है जिसके पास पर्याप्त साधन होने के बाद भी और साधन की चाह है। ऊपर से लदे हो फिर भी कांप रहे हो कि और कुछ सुविधा हो जाए तो। मैं कहना क्या चाह रहा हूं, कष्ट कष्ट तभी प्रतीत होते हैं जब तक हम उन्हें स्वीकार नहीं कर पाते। चार बातें आज आप सबसे कहूंगा। सहो, सहना, स्वीकार करना, सत्कार करना। सहन करना, स्वीकार करना, सत्कार करना और प्रतिकार करना। सहन, स्वीकार, सत्कार, प्रतिकार। हम मुनियों के बाईस परिचय हैं, हम लोग उसे सहते हैं। इसमें कुछ शारीरिक है, कुछ मानसिक है। जीवन में आने वाले सब प्रकार के प्रतिकूलताओं को, चाहे वो भौतिक हो या मानसिक, उनको सहन करना। कष्ट दुख आ रहे हैं, उनको सहज भाव से सहो। बाईस प्रकार के परीक्षा हम लोगों के जीवन में होते हैं। भूख की, प्यास की, शीत की, गर्मी की, चलने की, बैठने की, सोने की, ये सब शरीर आश्रित क्रियाएं हैं। कुछ मानसिक होती है जो हमारे मनोविकारों से जुड़ी हुई है। ये पूरे बाईस परिसरों की व्याख्या मैं नहीं करूंगा, करूंगा तो मुझे कई दिन लगेंगे। आप सबको ज्ञात है, यथा प्रसंग आप सुनते भी रहते हो। पर इन बाईस परिसरों को मुनिजन सहते हैं। क्यों सहते हैं? हमारे यहाँ भगवान ने आदेश दिया, मार्गाच्यवन निर्जरार्थम परिषोडभ्या परिसहा। अपने मार्ग से च्युत न होने के लिए और कर्मों की निर्जरा करने के लिए तुम्हें परिसह सहना चाहिए।
परिसहों को सहोगे तभी आगे बढ़ोगे। जो व्यक्ति रास्ते के बाधाओं से विचलित हो जाता है वो मंजिल तक नहीं पहुंच पाता। ये बाधाएं तुम्हारे रास्ते के अवरोध हैं, तुम्हें इन्हें पार करते हुए मंजिल तक पहुंचना है। लक्ष्य को देखो, ये सब तो छोटे मोटे व्यवधान हैं, इनसे प्रभावित होगे तो यहीं अटक जाओगे। जिसके हृदय में तत्व ज्ञान होता है वो अपने भाव को विशुद्ध और निर्मल बनाते हुए अपना कल्याण कर ही लेता है। तो मुनिराज 22 परिसहों को सहते हैं, इसलिए वो वंदनीय होते हैं। वो उनके जीवन की साधना फलीभूत होती है। आप लोगों से मैं कहूँगा, अपने जीवन का उत्कर्ष करना चाहते हो तो सहो। पहली बात, सहो, कहो मत। आप लोग कहते हो, सहते कम हो। जीवन में जो भी हो, शारीरिक मानसिक परिस्थितियां आए, उसको सहो, ये स्वीकार करके, ये मान करके कि मेरे जीवन में जो भी घट रहा है ये कर्मजन्य संयोग है, कर्मजन्य संयोग है और इसमें इसे सहने में ही मेरे जीवन की सार्थकता है। मेरे पास कोई उपाय भी नहीं है। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, आप 3 दिन से भूखे हो, कहीं कोई व्यवस्था नहीं, बियावान इलाके में हो और वहां आपको खाने के लिए खिचड़ी मिली है, वो भी थोड़ी सी और नीचे से जली भी, आप क्या करोगे? खाओगे कि भूखे रहना पसंद करोगे? हाँ, माता जी बोल रही प्रेम से स्वीकार लेंगे, स्वीकार कर लोगे? करोगे? क्यों किया स्वीकार? हाँ, क्यों किया स्वीकार? भैया यहाँ जो मिल जाए वही ठीक है, अब हमारे भाग्य में यही बदा है, जो मिल जाए सो ठीक है। आपने उसे स्वीकार लिया। क्यों स्वीकारा? क्यों स्वीकारा? परिस्थितियां ऐसी, अब यहां मेरा कोई जोर नहीं है, जो मिले वो मुझे लेना है। इसी तरह जीवन में जब कुछ भी कुछ अघट घटे, उसे इस भाव से स्वीकार लो कि चलो भाई अब जो हो जाए सो है।
सहो स्वीकारो, जो हो जैसा हो उसको सहो। और सहने में दो तरह सहना तो पड़ता ही है, इच्छा पूर्वक सहो, मन मार के सहो, सहना तो पड़ेगा। सपोज आपको बुखार आ जाए, क्या करोगे? बुखार आएगा, आप इलाज करोगे, दवाई लोगे, पर कितनी भी अच्छी दवाई लो तुरंत तो आपको बुखार उतरेगा नहीं। कष्ट है, सिर में दर्द हो रहा है, कहीं कोई पेन हो रहा है, आप उसे सह रहे हो कि नहीं सह रहे हो? सह रहे हो, महाराज सहना ही पड़ता है। लेकिन दो तरीके से सहते हैं लोग। हाँ, बहुत ज्ञान की बात है। दो तरीके से सहते हैं लोग, एक तो कराहते हुए, कराहते हुए, और दूसरे बड़े शांति से, ठीक है अब जो होना है सो है, ठीक है आराम लगेगा धीरे धीरे। कोई को थोड़ी सी तकलीफ, क्या बात है भाई, क्या करूं, बहुत तकलीफ है, कोई उपाय नहीं है और कोई कुछ पूछने वाला भी नहीं है। एक ये परिणाम, और दूसरा परिणाम कैसे हो, ठीक है, अपेक्षाकृत ठीक है, दर्द है, ठीक है। कितना अंतर आ गया। जिस व्यक्ति की आध्यात्मिक दृष्टि होती है वह तन की बीमारी को केवल हावी नहीं होने देता, और जिसकी केवल देह दृष्टि होती है वो थोड़ी सी पीड़ा में भी विचलित हो जाता है। तुम्हें ये समझ होनी चाहिए कि रोने कराने से किसी चीज का समाधान नहीं है, उसे सह लेने में सामर्थ्य हमारी विकसित होगी। परम पूज्य गुरुदेव थुबोन जी में बहुत गंभीर रूप से बीमार थे, उनकी शरीर की स्थिति बहुत ही गंभीर हो गई थी। तीन दिन से आहार नहीं हुआ, एक दिन तो उपवास किया, दूसरे दिन उनको जो दवाई दी वो कड़वी थी, सिंकोना की छाल जिससे कुनैन बनती है, मुनक्के में दिया, पहले ही ग्रास में मुंह में डाला, बाहर निकल गया, वो अंतराय हो गया। दूसरा उपवास, और पहले दिन एक दिन उससे पहले केवल उन्होंने लौकी लिया था और कुछ लिया नहीं था। 105 फीवर, गर्मी प्रचंड, बारिश हुई नहीं थी। पंडित जगन मोहन लाल सिद्धांत शास्त्री दो विद्वानों के साथ वहां पहुंचे। उन्होंने गुरुदेव से पूछा, महाराज जी कैसा लग रहा है? गुरुदेव ने अत्यंत सहज, उस 105 ज्वर में भी हल्की सी मुस्कान बिखेरते हुए कहा, औदैहिक भाव है, जान रहा हूँ और देख रहा हूँ।
औदयिक भाव है, जान रहा हूं, देख रहा हूं, यानी कर्म का उदय आया है, उसे सहज भाव से देख रहा हूं। ये है सहना, ये है स्वीकार करना कि ऐसी प्रचंड परिस्थिति में भी उसका आनंद लेना, विचलित नहीं होना। सहो और स्वीकारो। कोई भी शारीरिक पीड़ा हो, उसकी एक दवाई मैं देता हूं, आप लोग ले लो। एक खुराक खानी पड़ेगी, दोबारा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। राम बाण औषधि है, बता दूं। कोई भी बीमारी हो, उस बीमारी के लक्षण प्रकट होते ही एक खुराक खा लो, खाते ही आराम। उसका नाम है संतोष बटी। संतोष बटी खाइए, तत्काल आराम पाइए। एक बटी, एक हमेशा अपने पास, आप आजकल जितने कार्डिक पेशेंट होते हैं अपने साथ सोबरी ट्रेट रखते हैं, कहीं कुछ ना आ जाए तो भाई दबा के रखना पड़ेगा, सब लोग रखते हैं। मैं कहता हूँ वो आपकी काम करे ना करे मुझे नहीं मालूम, करती भी होगी और रखो, उससे मुझे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन एक पुड़िया, एक खुराक आप संतोष बटी के साथ अपने साथ ज़रूर रखो। अगर ये रखोगे तो आप तत्काल आराम पाओगे। घन नहीं, संतोष बटी सीधी सीधी, घन करने की ज़रूरत नहीं है, वो तो जीवन का धन है। आगे, लेकिन मैं एक चीज़ और महसूस करता हूँ, शारीरिक पीड़ाओं को लोग सहने में फिर भी समर्थ होते हैं, पर मानसिक स्ट्रेस को लोग सह नहीं पाते। शरीर के दुख को सह लेते हैं पर किसी के दुर्वचन को नहीं सह पाते, किसी के दुर्व्यवहार को नहीं सह पाते, जीवन में घटित कुछ दुष्प्रसंग को नहीं सह पाते। दुख, दुर्वचन, दुर्व्यवहार और दुष्प्रसंग सबको सहना है। दुख को सहो, दुर्वचन को सहो, दुर्व्यवहार को सहो, दुष्प्रसंग को सहो, क्या मान करके सहो, ये सब मेरे आत्मा से पृथक है। इनका मेरी आत्मा से कोई संबंध नहीं है।
ये मुझसे भिन्न है, पर द्रव्य है और कर्म जन्य संयोग से उत्पन्न है, कर्म निमित्तक है। बस इतनी सी समझ आ जाए तो जीवन निहाल हो जाए। लेकिन वहीं लोग कम ध्यान दे पाते हैं, चीजों को पकड़ करके बैठ जाते हैं। हम जब ब्रह्मचारी थे, आहार जी की बात है, एक बार एक साथी ने हमारे किसी साथी को कुछ बोल दिया, वो उसको चुभ गया और ऐसा बोला जो उसे नहीं बोलना चाहिए। और हमें कभी भी दूसरों को संतप्त करने वाले वचनों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। बोल दिया। अब गुरुदेव तो गुरुदेव है, वो चला गया बिल्कुल दुखी होकर गुरु चरणों में। और उस समय हम लोगों को द्रव्य संग्रह पढ़ा रहे थे। गुरुदेव द्रव्य संग्रह पढ़ा रहे थे तो ज्ञान देने की उनकी अपनी कला है। बोले कल क्या पढ़ा था? बोले पुद्गल की पर्याय पढ़ी थी। बोले क्या है गाथा? बोले सद्दो बंदो सुमो थूलो संथान भेद समझाया, उज्जो दादव सैया पुद्गल दब्बस पच जाया। बोले ये क्या है? क्या बोला उसने? शब्द बोला, ऐसे शब्द बोले। शब्द क्या है? बोले पुद्गल की पर्याय है। बोले पकड़ क्यों रहे हो? शब्द क्या है? पुद्गल की पर्याय, पकड़ क्यों रहे हो? उसे छोड़ो, झटक दो। बस सहन करने के लिए, स्वीकार करने के लिए हमें अपने आप को भीतर से तैयार करना होगा और उसका आधार केवल और केवल आत्मज्ञान है, तत्वज्ञान है, भेद विज्ञान है, उसमें ही कल्याण है। वो अपने अंतरंग में विकसित कीजिए, देखिए जीवन का क्या मजा होता है। तो आप मुनियों की वंदना करते हो, मुनियों की पूजा करते हो, मुनियों की आराधना करते हो, तो कम से कम उनके संपर्क में आकर इतना तो करो कि बहुत बड़े बड़े कष्ट मैं नहीं सहूं। आपको भूख सहने के लिए मैं नहीं कहता, आपको प्यास सहने के लिए मैं नहीं कहता, आपको शीत कहने के लिए मैं नहीं कहता, आपको गर्मी सहने के लिए मैं नहीं कहता, पर मैं इतना ही कहता हूँ, घर परिवार में जो थोड़ी बहुत हो रही है उठक पटक खटपट, उसको सहने की सामर्थ्य तो अपने भीतर विकसित कर सकते हो। कल शाम के शंका समाधान में मैंने एक बात कही थी, लोग कहे कि घर में रहते हुए संवर निर्जरा कैसे करें। मैंने कहा मुनियों से ज़्यादा संवर निर्जरा तुम कर सकते हो।
तुम्हारे पास निमित्त ज़्यादा है। अभी पुनः दोहरा रहा हूँ, मुनियों से ज़्यादा संवर निर्जरा के निमित्त तुम्हारे पास है, अवसर है। संवर निर्जरा का मूल आधार क्षमता है। हम मुनियों के लिए तो केवल बाईस परिचय हैं, हम सहते हैं, हमारा संवर और हमारी निर्जरा होती है। तुम्हारे लिए हर कदम पर प्रतिकूलताएं हैं, उनको सहज भाव से स्वीकार कर लो। केवल संवर और निर्जरा है, केवल संवर और निर्जरा है। जब भी कोई ऐसा दूर वचन कहे, दुर्व्यवहार कहे, दुष्प्रसंग आए, कर्मोदय मानो और उसे समस्या मानने की जगह कर्म काटने का निमित्त मान लो, वो समस्या भी तपस्या बन जाएगी। और मैं अक्सर कहता हूँ, समस्या को तपस्या बनाओ, स्वीकार लो, ये कर्म काटने का निमित्त बना है। एक सज्जन है मेरे संपर्क में, उनकी धर्मपत्नी महाकर्कशा, महाकर्कशा, लेकिन वो व्यक्ति बड़े मस्त रहते हैं, बड़े मस्त। उनकी पत्नी उन दस आदमी के सामने उन्हें जलील करती है, कुछ भी बोल देती है। एक दिन मैंने पूछा तो उनने कहा, महाराज क्या बताऊं, मैं तो निकलना चाह रहा था, पर हमारे घर परिवार के लोगों ने ज़बरदस्ती हमें रोक लिया, इनके साथ बांध दिया। तो मैं सोचता हूँ मेरी नियति तो तपस्या की है, मुनि बन करके तपस्या नहीं बन पाया, तो पत्नी की बातें झेल करके तपस्या कर रहा हूँ, ये मेरे लिए तपस्या का निमित्त है। क्या दृष्टिकोण और है कि नहीं? बोलो, आप बना सकते हो कि नहीं? अरे महाराज कैसे करे, तो रो, हम क्या करें? रो तुम रहे हो, भोग तुम रहे हो, सब कुछ तुम्हारे सामने है, समस्याएं तुम्हारी है, तो समाधान भी केवल और केवल तुम्हें अपने भीतर निकालना होगा। उसका हल तुम्हारे अंदर है, उसे ढूंढिए, अपने भीतर से उसे निकालने की कोशिश कीजिए, तो जीवन में एक बड़ा बदलाव होगा। तो सहें, स्वीकारें, जो है जैसा है स्वीकार कर लें, और फिर सत्कार करे, स्वागत करे। अच्छे का स्वागत सब करते हैं, बुरे का स्वागत साधक करता है। बुरे का स्वागत साधक करता है। तुम्हारे एक सामान्य व्यक्ति के सामने कोई बुरा प्रसंग आए वो व्याकुल होता है, और एक साधक के सामने कोई बुरा प्रसंग आए तो उसमें उसे एक मौका दिखता है। किसका? कर्म काटने का। वो हर्षित होता है।
ये तो मौका है कर्म काटने का, हर्षित होता है। मैं आपको बताऊं, हम लोग मुनि दीक्षा के बाद की बात है, एक जगह बिहार करके चले और सर्दी का समय था, जो धर्मशाला थी बहुत छोटी थी। हम लोगों से कुछ लोगों ने बोला, महाराज जी सामने एक नई धर्मशाला है। शाम होने वाला था, 24 किलोमीटर चल के गए, सामने एक नई धर्मशाला है। हम लोग गुरु जी से निवेदन किया कि गुरुदेव हम सामने एक नई धर्मशाला वहाँ चले जाएं, यहाँ कंजेस्टेड। बोला हाँ चले जाओ। शाम शाम को गए। अब गए, पहले से देखा वेखा तो था नहीं। अब धर्मशाला के नाम पे दो दुकानें थी, शटर लगी, बड़ी बड़ी शटरें थी, करीब करीब चौदह चौदह फुट की शटर और सिंगल कमरे और बड़े बड़े झरोखे, रोशनदान। अब पहुंच तो गए। हमारे साथ के एक महाराज थे, उनने कहा महाराज इतने तो गुल्फी जम है। हम बोले अब जो कुछ जमे सो यहीं रहो, गुरु जी से आशीर्वाद लेके आप लौट के तो जाना नहीं। अब क्या था, हम लोग रह गए। थोड़ा बहुत उन लोगों ने जो कुछ भी पैक वैक किया सो किया। अब हम चार महाराज थे, चारों बिना चटाई के सोने वाले, ऐसे ही रहने वाले, और रात भर साए साए हवा। अब कुछ लोग आ गए भैया वृत्ति के लिए। अब भैया वृत्ति के लिए भी ऐसे सेवक आए कि क्या बताएं। वो आए और वो ले आए ब्रेक आयल। उनको किसी ने कह दिया ब्रेक आयल लगाने से महाराजों का शरीर ठीक होता, बिहार करके आए और ब्रेक आयल लगाने की कोशिश करे। अब जब ब्रेक आयल लगाए तो हम लोगों ने मना किया, भैया तेल वेल नहीं लगाओ, हम तो ऐसे ही नहीं लगा। अरे नहीं महाराज तो परी उनमें एक ज्ञानी थे थोड़े, नाम भी उनका ज्ञानी था। तो वो बोले अरे महाराज तो परीक्षा सहते ही हैं, महाराज तो परीक्षा सहते हैं, अपन अपना काम करो, महाराज को अपना काम करना। हमने थोड़ा कृत्रिम कोप दिखाया, आंखें दिखाई, वो कुछ सुनने को तरीक तैयार नहीं। अरे महाराज तो परीक्षा सहते हैं, महाराज तो परीक्षा सहते हैं, अपना काम अपन को करना। हमने कहा अब भैया सरेंडर ही कर दो, परीक्षा ही सहो, आज यही बता। अब उन लोगों ने खूब तबीयत से ब्रेक आयल से मालिश कर दी। अब वो तो चले गए और रात भर में सही अर्थों में देखे तो कुल्फी ही जम गई, पूरा शरीर ठंडा हो गया। अब जैसे तैसे थोड़ा योग वगैरह करके शरीर को ऐसा अकड़े ने ऐसे निकाला, रात काटा। सुबह गुरु महाराज के पास जब गया, आचार्य महाराज के पास सब वाकया बताया, तो हमारे साथ के एक महाराज थे, तो उनके मुख से निकल गया, पता नहीं कैसे से पाला पड़ गया। साथ के महाराज से मुख से निकला, कैसे पता नहीं कैसे से पाला पड़ गया। गुरुदेव ने कहा ऐसा मत कहो, उसे धन्यवाद दो, रात भर कर्म निर्जरा का अवसर दिया।
उसे ऐसे कोसो मत, उसे धन्यवाद दो, रात भर कर्म निर्जरा का अवसर दिया। हमने भी कहा ठीक है गुरुदेव, आज एक नया अनुभव मिला। जीवन में जब भी ऐसा कोई दुप्रसंग हो, उसकी सकारात्मक व्याख्या करो, उसका भी सत्कार करो। जब भोगना ही तुम्हारी नियति है तो फिर विचलित क्यों होना? आ जाए, ठीक है, सत्कार है, सत्कार है। सहन करो, स्वीकार करो, सत्कार करो। ये जीवन को अच्छा बनाने का मार्ग है। और अपने अंदर के दोषों का प्रतिकार करो। ज्यों ज्यों आप अपने परिसहों को सहेंगे, आपकी साधना ज्यों ज्यों समुन्नत होगी, आपकी आत्मा की सामर्थ्य बढ़ेगी, जीवन में निखार आएगा, चेतना परिष्कृत होगी और हम अपने जीवन का उत्कर्ष कर पाएंगे। तो 22 परिसहों को सहने वाले, मुनियों की वंदना करने वाले लोग अगर ये चार सूत्र स्वीकार ले, सहन करना, स्वीकार करना, सत्कार करना और प्रतिकार करना, तो फिर ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। क्या करना है? सहना है। किसको सहना है? दुख को। क्या कहना है? दुख को सहना है। स्वीकार करना है किसको? दुस्संयोगों को, बुरे संयोगों को स्वीकार करना है। और सत्कार करना है किसका? दुख प्रसंगों का। कुछ भी हो जाए स्वीकार, सत्कार करो, स्वागत है, चलो। पांडवों को, पांडवों के लिए जल तपते हुए आभूषण पहना दिए गए, उन्होंने उसका भी सहज सत्कार किया। चाहते तो प्रतिकार करते, मसल देते उसको, इतनी ताकत थी, पर उसे मसलने की जगह उनने उसकी जड़ को मसला, वो कर्म था और आज मुक्ति के धाम में पहुंच गए। बस सत्कार करो, प्रतिकार करोगे तो कर्म हावी होंगे, सत्कार करोगे कर्म की जड़ उखड़ेगी। जीवन का ये बड़ा सूत्र है, इसे स्वीकार करो और अपने दोषों और दुर्बलताओं का उत्तरोत्तर प्रतिकार करें तो हम अपने जीवन का निश्चित उद्धार कर सकेंगे। समय आप सबका हो गया है, यहीं पर विराम। बोलिए परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
जय जय जय।